सो हे गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने फ़ोन से एसबीआई बैंक अकाउंट का एटीएम कार्ड कैसे अप्लाई कर सकते हैं, मतलब ऑर्डर कैसे कर सकते हैं, वो भी अपने फ़ोन से। जो कि आज की इस वीडियो में आपको फुल प्रोसेस बताऊंगा कि आपको अपने एसबीआई के एटीएम कार्ड को कैसे ऑर्डर करना है। तो फुल प्रोसेस इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। इस वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी। इस वीडियो को लाइक कर देना और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जो प्रेस कर देना। सो गाइस, वीडियो को स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम।
So guys, आपको अपने एसबीआई अकाउंट से एटीएम कार्ड ऑर्डर करने के लिए सिंपल से आपको नेट बैंकिंग होना आपके अकाउंट में बहुत ही ज़रूरी है, तभी आप अपने ऑनलाइन अपने फ़ोन से ऑर्डर कर पाएंगे एसबीआई का एटीएम कार्ड। नेट बैंकिंग आप जाकर ब्रांच पर एक्टिवेट करा लीजिए, पाँच मतलब आपको आधा तीस मिनट में वो एक्टिवेट करके दे देंगे आपको यूज़र नेम एंड पासवर्ड। उस यूज़र नेम पासवर्ड मिलने के बाद आपको योनो एप्लीकेशन में रजिस्टर कर लेना है। योनो एप्लीकेशन पर कैसे रजिस्टर करते हैं इसके लिए ऑलरेडी वीडियो बना रखी है, काफ़ी ज़्यादा YouTube पर भी अवेलेबल है, तो आप जाकर देख सकते हैं। यूज़र नेम पासवर्ड डाल के इसमें रजिस्टर हो जाना है। रजिस्टर होने के बाद बाकी का प्रोसेस मैं आपको बता देता हूँ। फिर आपको लॉगिन पर सिंपल से क्लिक कर देना है। लॉगिन पर क्लिक करने के बाद आपको सिंपल से अपना पासकोड डाल लेना है या फिर आप यूज़र नेम डालकर भी लॉगिन कर सकते हैं। तो सिंपल से हमने अपना पासकोड डाल लिया है, एम पिन डाल लिया है। ये सर्चिंग लेगा। सर्चिंग लेने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपको योनो एसबीआई एप्लीकेशन का देखने को मिल जाता है। इस पर आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। नीचे स्क्रॉल डाउन करने के बाद एक आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है सर्विस रिक्वेस्ट का। नीचे साइड पर क्विक लिंक्स पर आपको सर्विस रिक्वेस्ट का एक ऑप्शन देखने को मिलता है, जहां पर मेरा ये अंगूठा देख सकते हैं, उधर पर आपको सर्विस रिक्वेस्ट पर आपको सिंपल से क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इधर पर सर्विस रिक्वेस्ट पर क्लिक करते हैं तो आपको इधर पर देखने को मिल जाता है एटीएम डेबिट कार्ड। जैसे ही आप देख सकते हैं एटीएम डेबिट कार्ड और नीचे आपको ब्लॉक एक्टिवेट का एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो इस एप्लीकेशन पर मतलब इस ऑप्शन पर आपको सिंपल से क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इधर पर क्लिक करते हैं तो आपसे पूछा जाएगा आपके इंटरनेट बैंकिंग का प्रोफाइल पासवर्ड, जो कि आपको प्रोवाइड कराया गया होगा आपके बैंक से। अगर नहीं प्रोवाइड कराया गया है तो आप क्रिएट कर लीजिए अपने प्रोफाइल पासवर्ड को। प्रोफाइल पासवर्ड इधर पर आपको सबमिट कर देना है, मतलब इंटर कर देना है। तो मैं इंटर कर लेता हूँ, आगे प्रोसेस में आपको स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ। सो गाइस, हमने अपने पासवर्ड को इधर पर इंटर कर लिया है अपने प्रोफाइल पासवर्ड को। तो सिंपल से आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक करते हैं तो कुछ ऐसा इंटरफेस आपके सामने निकल के आ जाता है एटीएम एंड डेबिट कार्ड का। एंड इधर पर आपको block card, manage card, request new replacement card and activate card का एक ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। तो सिंपल से आपको थर्ड वाले नंबर पर सिंपल से क्लिक कर देना है, रिक्वेस्ट न्यू एंड रिप्लेसमेंट पर आपको सिंपल से क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इधर पर क्लिक करते हैं तो आपको सिलेक्ट अकाउंट का एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है। उसी के आपको लेफ्ट साइड पर मतलब राइट साइड पर आपको ये एरो का निशान देखने को मिलता है। इस पर आपको सिंपल से क्लिक करना है एंड अपने अकाउंट को सिलेक्ट करना है। अकाउंट को सिलेक्ट करने के बाद आपको नाम डालना है, मतलब जिस नेम से आप कार्ड को एक्टिवेट कराना चाहते हैं, मतलब जिस नाम से आपको अपने कार्ड को मंगाना है।
तो सिंपल से मैं जिसका अकाउंट है तो मैं उसका नेम इधर पर इंटर कर देता हूँ, जैसे कि मेरा मम्मी का अकाउंट है तो मम्मी का नेम इधर पर रजिस्टर कर देता हूँ। सो गाइस हमने नाम डाल लिया है एंड इधर पर आपको select the type of card का एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो सिंपल से एरो के निशान पर आपको क्लिक करना है। तो इधर पर आपको कई तरह के इधर पर कार्ड्स देखने को मिल जाते हैं। तो सबसे पहले तो आपको कार्ड मिल जाता है रुपे क्लासिक का, जो कि एक बेसिक कार्ड है। इस पर आप थोड़ा ही ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, लमसम बीस हज़ार के आसपास ही आप कैश विड्रॉल कर सकते हैं। एंड वीज़ा क्लासिक भी देखने को मिल जाता है, ये इसमें भी काफ़ी ज़्यादा लिमिट्स होती हैं। अगर इनकी लिमिट्स आपको पहचानना है कि इनकी क्या-क्या लिमिट्स रहती हैं तो ऑलरेडी मैंने वीडियो बना रखा है कार्ड्स के ऊपर कि कितने टाइप के कार्ड्स होते हैं, क्या-क्या लिमिट होती है इनकी, तो आप वीडियो को जाकर मेरी देख सकते हैं। वैसे तो मैं आपको बता दूं रुपे क्लासिक सबसे सस्ता कार्ड होता है, मतलब one twenty five rupees per year कटता है इस कार्ड का, तो ये सबसे सस्ता कार्ड होता है। और जो आपको वीज़ा ग्लोबल कार्ड देखने को मिल जाता है, ये सबसे महंगा कार्ड होता है, इससे भी एक महंगा आता है। अगर आपके अकाउंट पर अवेलेबल हो तो उसे भी आप ऑर्डर कर सकते हैं, तो इससे अपने हिसाब से कर सकते हैं। तो मैं रुपे क्लासिक करूँगा जिसकी लिमिट होती है बीस हज़ार पर मंथ, मतलब बीस हज़ार डेली विड्रॉल की लिमिट होती है। एंड इधर पर आप कार्ड को सिलेक्ट करने के बाद एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है सिलेक्ट एड्रेस फॉर डिस्पैच, तो इधर पर आपको परमानेंट का एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और एंड सेकंड जो आपको देखने को मिलता है, जो भी अपने मनपसंद का एड्रेस जहां भी आप मंगाना चाहते हैं तो उधर पर मंगा सकते हैं, जो कि अभी not available इधर पर बता रहा है, ये सर्विस अभी नहीं अवेलेबल है, तो आप ऐसा इधर पर नहीं मंगा सकते। तो सिंपल से मैं फर्स्ट वाले को ही सिलेक्ट कर लेता हूँ एंड इस आपको टर्म एंड कंडीशन को आपको एक्सेप्ट कर लेना है इधर पर टिक करके, एंड नेक्स्ट पर आपको सिंपल से क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इधर पर नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं तो आपके फ़ोन रजिस्टर फ़ोन नंबर पर एक ओटीपी रिसीव होगा। ओटीपी रिसीव होने के बाद सिंपल से आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक करते हैं जो आपका कार्ड होगा वो ऑर्डर हो जाएगा एंड दो से तीन दिन बाद आपके मैं रजिस्टर फ़ोन नंबर पर एक मैसेज आएगा जो कि इंडियन पोस्ट के ट्रैकिंग आईडी जनरेट हो जाएगी। तो उससे आप अपने कार्ड को जो है मतलब ट्रैक कर सकते हैं कि आपका कार्ड कहाँ पर आया। ओटीपी डालेंगे, सबमिट पर क्लिक करेंगे, आपका कार्ड ऑर्डर हो जाएगा। दो तीन दिन बाद आपके पास ट्रैकिंग आईडी आ जाएगी तो आप उसको ट्रैक कर सकते हैं। अभी मैं कार्ड ऑर्डर नहीं करने वाला, इसलिए मैं आपको ओटीपी डालकर सबमिट करके नहीं दिखा रहा क्योंकि अभी मुझे कार्ड ऑर्डर नहीं करना। बट इसी तरह से आप कार्ड को ऑर्डर कर सकते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा सिंपल सा प्रोसेस आपको देखने को मिल जाता है। बट अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आई तो मुझे Instagram पर आप पूछ सकते हैं, यूजर नेम है भाई सुनिए ट्वेंटी सेवन, लिंक डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। और प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल आइकन जो प्रेस कर देना, क्योंकि ऐसी बैंकिंग रिलेटेड वीडियो मैं अपने चैनल पर लाता रहता हूँ। Thanks for watching.